रादे रादे जैश्री कृष्णा आज हम बात करेंगे कि भक्ती करने की सही उम्र कौन सी होती है ऐसी कौन सी एक एज है जिसके अंदर हमें अपनी भक्ती शुरू कर देनी चाहिए तो मेरा माने तो अपने जीवन में आपको भक्ती जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी शुरू कर देनी चाहिए और अपने बच्चों को भी भक्ती के माग पर अग्रसर करना चाहिए बूक्स पढ़ने के साथ साथ उन्हें भगवत गीता पढ़ने का ग्यान भी आपको देना चाहिए यदि वो भगवत गीता पढ़ लेंगे तो उन्हें कभी भी किसी समस्या का सामना नहीं करना पढ़ेगा क्योंकि भगवत गीता जो है एक मात्र ऐसी बुक है जिसमें हमारी सभी संसारिक समस्याओं का समाधान दिया हुआ है और साथी साथ भक्ति ही एक ऐसा साधन है जो आपको बुरा सुनने से, बुरा देखने से और बुरा बोलने से हर राह में बचाती है तो जितना जल्दी हो स कि अपने जीवन में भक्ति को अपनाएं और और लोगों को भी भक्ति में जो है आगे बढ़ने के लिए प्रोसाहित करें और एक चीज़ का जब आप आप सभी मुझे कमेंट बोक्स में जरूर देना क्या आप बासी फूल भगवान को चड़ाते हैं यानि अगर आपके प अपने सारे उल्टे काम जीवन में करें हैं तो क्या उस समय भगवान आपको स्विकार करेंगे क्योंकि आप भी कहीं ना कहीं एक बासी फूल बन चुके हैं रादे रादे जैश्री कृष्णा